चलो दोस्तों, अब बात करते हैं कि हमें अपने एसी के अंदर स्टेबलाइजर लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। दोस्तों, वैसे तो हमारे घरों के अंदर वोल्टेज बिल्कुल भी बिल्कुल कांस्टेंट आते हैं, आजकल कम ज़्यादा वोल्टेज नहीं आते हैं शहरों के अंदर तो, लेकिन आपने देखा होगा कुछ एसी होते हैं वो क्लेम करते हैं कि इसके अंदर इनबिल्ड आपके स्टेबलाइजर लगा हुआ है, इसके अंदर रिक्वायरमेंट नहीं होती है आपको एक्स्ट्रा स्टेबलाइजर लगाने की। देखिए दोस्तों, जो स्टेबलाइजर होता है वो एसी को सेफ रखता है, यानी कि कई बार वोल्टेज डबल फेस भी आ जाते हैं, दोनों फेस में वोल्टेज आ जाते हैं, जिस वजह से आपका स्टेबलाइजर पहले ख़राब हो जाता है, लेकिन आपका एसी बच जाता है। तो वोल्टेज अप डाउन की वजह से स्टेबलाइजर ख़राब हो जाता है, लेकिन आपके एसी को बचा लेता है। तो दोस्तों, मान लीजिए यदि आपके एसी के अंदर इनबिल्ड स्टेबलाइजर लगा हुआ है, यदि वो स्टेबलाइजर अंदर का फॉल्ट हो जाता है यानी ख़राब हो जाता है, तो आप इस कंडीशन के अंदर आप कंपनी वाले को ही बुला सकते हैं। आपका जो लोकल मिस्त्री होता है वो इसको ठीक नहीं कर पाता है इस इनबिल्ड स्टेबलाइजर को। और मान लीजिए कि आपका इनबिल्ड स्टेबलाइजर बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया है, तो फिर आपको इस मैकेनिक के द्वारा ही इसको ठीक किया जाता है। इसको एसी को आपको नीचे उतारना पड़ता है और काफ़ी दिन लग जाते हैं, काफ़ी टाइम इसमें वेस्ट हो जाता है। इस यदि आपके बाहर स्टेबलाइजर लगा हुआ है तो कोई भी लोकल मिस्त्री होता है, इलेक्ट्रिशियन होता है, वो भी इसको रिप्लेस कर सकता है, इसको ठीक करके दोबारा लगवा सकता है, या फिर आप इसको डायरेक्ट भी कुछ टाइम के लिए चला सकते हैं, बिना स्टेबलाइजर के भी एसी को चला सकते हैं। तो एक अचानक अगर यह स्टेबलाइजर ख़राब जाता है तो ये आप इंस्टेंट इसको रिपेयर कर सकते हैं, जबकि जो इनबिल्ड स्टेबलाइजर होते हैं और उसमें कुछ फॉल्ट आ जाता है तो आपको कई हफ्तों तक, महीनों तक भी इंतज़ार कर, करना पड़ सकता है, क्योंकि इसके जो पार्ट्स वगैरह होते हैं वो एसी वाला कंपनी के द्वारा ही प्रोवाइड किए जाते हैं। ओपन मार्केट में इसके अवेलेबल पार्ट्स नहीं होते हैं। तो काफ़ी कंपनियां कई बार बोलती है कि इसके पार्ट्स अभी अवेलेबल नहीं है, तो उस कंडीशन में आपको काफ़ी वेट करना पड़ता है और आपका एसी एकदम डेड हो जाता है। तो सबसे बेस्ट ये होता है कि आप एक बाहर इसका प्रोटेक्शन के लिए स्टेबलाइजर लगा दीजिए, जो इजीली मेंटेनेंस आप उसका कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं जानकारी देना चाहता हूं कि आप ये स्टेबलाइजर के फ्रॉड से भी थोड़ा बचें। कुछ स्टेबलाइजर काफ़ी सस्ते आते हैं, उनकी एक्चुअल कॉस्ट तो सात सौ आठ सौ रुपये की होती है, लेकिन वो आपको पंद्रह सौ तक बेच देते हैं। तो आप एक ब्रांडेड और अच्छी कंपनी का ही स्टेबलाइजर परचेज करें, जो ढाई तीन हज़ार रुपये के अंदर स्टेबलाइजर आते हैं। दोस्तों, उसके अंदर क्या होता है कि अब थोड़ा आपकी सेफ्टी हो जाती है AC की, क्योंकि सस्ते वाले स्टेबलाइजर होते हैं वो वोल्टेज को बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं करते हैं, कांस्टेंट नहीं करते हैं। उसके अंदर सिर्फ एक रिले लगी होती है, जैसे ही आपके वोल्टेज कम या ज़्यादा आते हैं तो वो आपके सप्लाई को काट देती है। वो खुद से कोई भी वोल्टेज को कांस्टेंट नहीं करती है, उसमें किसी भी प्रकार का कोई ऐसा सर्किट नहीं होता है जो आपके वोल्टेज को fluctuation को रोक सके। जबकि जो बढ़िया स्टेबलाइजर होते हैं उसके अंदर आपको 100% प्रोटेक्शन मिलती है। तो दोस्तों, कैसा लगा मेरा टॉपिक, प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा। धन्यवाद।